Hello guys, I am Deepak and welcome to Magnet Accounting. Guys, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं Debit Note के बारे में। Debit Note क्या होता है और कैसे Debit Note को यूज किया जाता है, जानेंगे पूरी डिटेल के साथ। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। तो पहले हम जान लेते हैं कि Debit Note क्या है और कब इशू किया जाता है। तो जब हम गुड्स को खरीदते हैं सप्लायर से, तो कई बार क्या होता है, उस खरीदे हुए माल में से कुछ माल डैमेज निकलता है या कुछ ना कुछ आइटम है जो डिफेक्टिव निकल जाता है। तो उन माल को वापस करने के लिए हम सप्लायर को एक नोट इशू करते हैं जिसे कि Debit Note कहा जाता है। सिंपल शब्दों में समझा जाए तो परचेज रिटर्न के लिए हम Debit Note का यूज करते हैं। तो एक एग्जांपल से समझते हैं। हमने एक नौ बीस को पवन बैग स्टोर से हज़ार बैग खरीदे थे सौ छः सौ रुपये के हिसाब से क्रेडिट पर। तो फिजिकल स्टॉक आने के बाद हमें पता चला कि इनमें से जो पचास बैग हैं वो डिफेक्टिव निकले हैं, यानी कि ख़राब निकले हैं। तो हमें इन बैगों को वापस करना है। तो माल को वापस करने के लिए हम क्या करेंगे, पवन स्टोर के नाम पर Debit Note इशू करेंगे और इसकी एंट्री Debit Note के अंदर रिकॉर्ड की जाएगी। तो यहाँ Debit Note इशू करने से पहले यहाँ मैं आपको पवन बैग स्टोर का लेजर दिखा देता हूँ। लेजर देखने के लिए डिस्प्ले में जाना है, अकाउंट बुक में जाकर लेजर सेलेक्ट करना है पवन बुक स्टोर का और एंटर प्रेस करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने हज़ार बैग का जो माल परचेज किया था उसका मैंने परचेज बिल बुक किया हुआ है और हज़ार बैग के हिसाब से मुझे इतने पैसे इसको देने हैं। तो पचास बैग हमने वापस करने हैं, तो इसके लिए मुझे Debit Note इशू करना होगा। तो हमें गेटवे ऑफ टैली में जाकर वाउचर में जाना है और यहाँ पर Debit Note को ओपन करना है। Debit Note को ओपन करने के लिए कीबोर्ड की हेल्प से अल्ट एफ फाइव प्रेस करेंगे या फिर आपको राइट साइड में ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा अदर वाउचर का, इसमें जाकर भी हम Debit Note को ओपन कर सकते हैं। जैसे कि आप लोगों को पता है कि सेल परचेज वाउचर की तरह भी डेबिट और क्रेडिट नोट को भी हम तीन अलग अलग मोड में यूज कर सकते हैं, item invoice mode, accounting invoice as voucher. तो फिलहाल मैं आइटम वाइज सेल परचेज कर रहा हूं, तो मुझे Debit Note भी आइटम वाइज ही चाहिएगा। तो मैं इसमें से कंट्रोल एच की हेल्प से आइटम वाइज इसको सिलेक्ट कर लेता हूं। तो यहाँ पर इस तरह से ये आइटम वाइज में एक बिल की तरह ही हमें शो करेगा। तो मैं यहाँ पर पार्टी नेम डालूंगा। पार्टी नेम में जिसके नाम पे हम Debit Note इशू कर रहे हैं उसका नाम आ जाएगा पवन बैग स्टोर। उसके बाद जैसे एंटर प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर टैली हमसे डिटेल मांग रहा है। उसके बाद एंटर एंटर प्रेस करते हैं। यहाँ पर हमें ओरिजिनल बिल की डेट और ओरिजिनल बिल का नंबर डालना पड़ेगा, जिस बिल के अगेंस्ट हम क्या कर रहे हैं, Debit Note इशू कर रहे हैं। तो ये बिल नंबर मैं यहाँ पर डाल देता हूँ जो मैंने माल परचेज किया था। उसके बाद एंटर एंटर करके ये सारी डिटेल हम डाल देंगे। उसके बाद परचेज लेजर के अंदर परचेज लेजर को ही सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि जो परचेज की है हमने वो परचेज में से माइनस हो जाएगी। आप चाहें तो परचेज रिटर्न का अलग से बना सकते हो और उसको फिर ग्रुप भी हम परचेज के अंदर ही देते हैं, तो एक ही बात है। फिर आइटम को सिलेक्ट करना है जो हमें आइटम वापस करना है। उसके बाद क्वांटिटी रेट डाल देना है। उसके बाद ऑटोमेटिक क्या आ जाएगी, अमाउंट आ जाएगी।
और हमने इस Debit Note को एंटर एंटर से सेव कर लेना है। अगर हम टैली से ही Debit Note इशू कर रहे हैं तो कंट्रोल पी से इसका प्रिंट निकाल कर हम इसको सप्लायर को दे देंगे। तो प्रिंट निकालने से पहले मैं प्रिंट प्रीव्यू करके आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह का Debit Note यहाँ पर निकलेगा। तो मैं कंट्रोल पी प्रेस करूँगा, यहाँ पर प्रीव्यू करने के लिए आई को प्रेस करूँगा तो यहाँ पर मेरा प्रिंट प्रीव्यू आ चुका है। देखिए ये इनवॉइस की तरह ही यहाँ पर Debit Note इशू होगा। उसके बाद हम इसको प्रिंट निकाल कर सप्लायर को दे सकते हैं। तो चलिए देखते हैं Debit Note इशू जो हमने किया है उसका क्या इफेक्ट हुआ होगा लेजर के अंदर। तो, तो लेजर चेक करने के लिए डिस्प्ले में जाना है, अकाउंट बुक के अंदर जाकर लेजर सेलेक्ट करना है पवन बैग स्टोर का। तो देखिए यहाँ पर मैंने पहले माल परचेज किया था तो उसका परचेज का बिल यहाँ पर दिखाई दे रहा है। उसके बाद में हमने Debit Note इशू किया है तो Debit Note जैसे ही मैंने इशू किया है तो वो क्या है, इसके अपोजिट हमें दिखा रहा है। यानी यानी कि जब हमने Debit Note इशू किया तो टैली ने ऑटोमेटिक परचेज में से माइनस करके हमें टोटल परचेज दे दी और इसका जो लेजर है वो भी अमाउंट से रिड्यूस हो गया। पहले हमने सिर्फ परचेज के छः लाख रुपए देने थे, अब जो Debit Note चढ़ाने के बाद इसकी अमाउंट है वो कम हो चुकी है, यानी अब हमें इसको पाँच लाख सत्तर हज़ार रुपये देने हैं। मान लीजिए अब हमने इसको पेमेंट करनी है तो हम इसको वाउचर में जाकर एंट्री करेंगे Pawan account debit to bank account और इस तरीके से हम इसके अकाउंट को नील कर देंगे। तो देखिए इसका लेजर चेक करते हैं, यहाँ पर हमने इसका हिसाब है जो सेटल कर दिया है, अकाउंट नील कर दिया है। तो गाइज इस तरीके से हम टैली के अंदर Debit Note इशू करते हैं। अलग-अलग कारण से भी हम Debit Note इशू करते हैं, वो आने वाले कोर्सेज के अंदर हम देखने वाले हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ फैमिली के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए बने रहेगा हमारे साथ एक मैग्नेट की तरह Magnet Accounting पर। Thank you guys.